आज मैं निर्वस्त हो जाओंगी मेरी लाज मुख जाएगी मोहण मेरी लोई रोई दी ए साडी रे साडी रे आए जाई आखे सुनाद मेरी लोई रोई दी ए साडी ए जाई ए ते देक मोलादी आरे आज सबा मैं मेरी लाज मुख जाएगी द्रोपती जिन्दा नहीं बचेगी आरे आज सबा मैं मेरी लाज मुख जाएगी द्रोपती जिन्दा नहीं बचेगी ये दूश्का हसे सदे कारी दे कारी दे आए जाई जाई रोई रोई आए जाई रोई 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 जिन्दा नहीं बचेगी कि उस दिन की याज परो जब देवासु संग्राम में तुमारी जब अगली कड़ी तब हमने सारी को भाड़के अपनी चनरिया को भाड़ करके जो रक्त बहरा था अंगली को बांधा था उसी का कर्च चुपा दो बोहन आरे लिया उकरवता दिन की पुरारी आर जादने गुली सक्के तुमारी जादने गुली कड़ी तुमारी जादने गुली कड़ी तुमारी तबू, मैंने फाड़ के पामी साड़ी, साड़ी ने आई जाईयों के शमराई मेरी लोगोई, साड़ी ने आई जाईयों के शमराई यह सोच रहे हो कि हमारी लाग जाएगी, अगर मेर बस्त हो गई तो हमारी लाग जाएगी अगर मेर बस्त हो गई तो हमारी नहीं जाएगी, क्यों? आरे लाग हमारी ना जाएगी अरे लाग हमारी ना जाएगी अरे लाग हमारी ना जाएगी अरे लाग तुमारी जाएगी क्यों? मेर जाएगी तुमारी ज辗 जाएगी अरे लाग हमारी ना जाएगी मेरी रोल रोल भी है साडी रे साडी रे आएंगे इमां प्रेश मुरा उसी समय भगवान श्यान संदर ने द्रोबती की पुकार संदर के बस्त्र को बढ़ता प्रावन कर दिया दूसा सन वस्त्र खीषता जा रहा है इधर भगवान श्यान संदर बढ़ते जा रही है खीषते खीषते उसकी भजाओं में बल नहीं रहा पराज को करके जमीन पर गिर जाता है दूसा सन क्या तेरी भजाओं में बल नहीं रहा है क्या बात है अरे जंदी कर इसे निर्वस्त करके हमारी जंगां पर बढ़ता तभी हमारी तो सिल्य में आग ददत रही है ना वो ज्वाला तभी सांत होगी उसी समय भगतों दुर्योधन के बचन सुनकर के दूसा सन कहने लगा भईया अब मेरे तन बदल में सामर्थ नहीं रही है जो कि द्रवपती को निर्वस्त कर सकूँ हम से नहीं होगा दूसा सन पलास्त हो गया है हितास होकर के निरास होकर के जमीन पहल गया इस प्रकार से द्रवपती की लाज को बचाया है मेरे मोहर में पंड़ मोने क्यों सोर कर रहे मिया इन बच्चों को उधर बैठा सोर ना करो उधर बैठा सामने जब दुर्यों धन से कहा राज बापस कर दो तो कहने रगा है बिना युद के हम सुई की नौ के बराबर पर राज बापस नहीं करेंगे हमसे युद्ध करना पड़ेगा पैसे तो महा भारती बहुत बड़ा है साथ दिनों में महा भारती नहीं हो पाएगा महा भारत और रामायड थोड़ा थोड़ा प्रसंग आया है स्रीमद भागवत में चमा करें यह नहीं है कुछ शूट जाता है कुछ क्या सभी छोड़ जाता है थोड़ा सा प्रसंग है महा भारत और रामायड का स्रीमद भागवत में भागवान तुष्ण की लीलाओं का वर्णन है स्री सूट जी समझाते हैं है सौन का देख रुषियो मा भारत का युद्ध हुआ बड़े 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 योधा मारे गए अन्त में जवो कर्ड मारा गया कर्ड जो कुंती का पुत्र था जहूं कर्ड मारा गया कुंती रोने लगी अर्जुन से कहा अर्जुन ने जब पूछा इतने बड़े बड़े बीर योधा मारे गए तब तो एक भी दिन तुमने अंसु नहीं भाए मा आज जब कर्ड मारा गया है वो भी कर्ड सूत कुंत्र था कर्ड को कुंती ने पैदा किया क्वारे पारे जब कुंती ने देवो का आभान किया तब कथा तो बहुत बढ़ी हैं लेकर अगर यही सुनाते रहे रहे तो आगे कथा हैं विछड़ जाएं स्री सूत जी समझाते हैं उसे लोक लच्चा के कारणा नदी में बहा दिया था उसे एक राधे नाम का जो सूत यानि सूत पुत्र के लाए करणा राधे ले गए थे उनका लान परन किया बड़ी प्रेंप्रेंस हैं लेकिन अंग्रत्षक बन करके दुरियोधन के यहां पर रहने लगा करणा करण जो था कुंती का इपुत्र था जब कुंती रोने लगी अर्जुम ने कहा मा अभी आज तक को तुम किसी के लास पर नहीं रोई है लेकिन आज उस सूत पुत्र के लिए तुमने आशु बहाए क्या करता है तो सारा हाल बताया है कुंती ने वो तुमारा जिश्ट ब्रादा था जब सुना है खड़ मेरा आई भाई था और जो रोन के लिए इतनी सुनकर की हिलकी भर्याई बात पुंती ने जब बर्याई जब तुमें साथ कही है अरजी आंखों में अस्तरपात पहने रहे हैं इतना सुन कर आखि भर आई बेद कुम्ती ने जब ही मताई तुम कैसी मा में लिर गरिया तुने कितनी बातु छुपाई आई पहले से क्यों ना तुने मा बतलाओ करन मेरो रहाई आई सौची दिख मनने आरो बातु ना तुने कितनी बतलाओ करन मेरो रहाई मा तुक मने आज मेरी खुबादी मुझे बहुतार थार थार मैंने भीर योधा को मारा आज इतना दर्द दे दिया हमा तुमने सौची दिख मन में आरो बातु ना में मन की आज आई मेरी मल्या तू मिल गई बतल गई पहले तू मिल बात तुम मताई दिख अगे श्राब दिया हमा तुमने आज आज दिख आज से इस्त्री के मन में कोई भी भीद नहीं चुपए हर बाद ये उचागर कर दें ये इसराब दिया है अरजुन ने कहा आज के बाद इस्त्री के मन में कोई बाद नहीं रहेगी आजकल के तभी से अभी जब तक ये माता है बेहने कोई बात होई जाया तो किसी को अगर बता नहीं देंगी तब तक नच्चे नहीं पड़ेगा तसल्ली नहीं होगी उसी समय धीरे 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 समय भीता कहा भगवाल कुष्ण ने अब रोना बना बना बरो करड़ बड़ा ही महाल था समसे बड़ा दान भी कहा जाता है करड़ जैसा दानी नहीं है अरजन कहने लगे कैसे भगवाल कुष्ण कहने लगे चल करके परीच्छ लेते हैं तुम्हें दिखाते हैं करड़ कितना बड़ा दानी है भगतो उसी समय कुरू छेत के माइदान में अंतिम सांसे भर रहा है करड़ ब्रामर का बेस बना करके अरजन और स्रीकृष्ण आए कहने लगे करड़ हमें दान चाहिए वो भी सोने का करड़ से कहा करड़ हमें सोने का दान दो करड़ करड़ लगा हे मातमन हे मुनमर मैं यहां पर अंतिम सांसे भर रहा हूं और हमसे आप दान मांग रहा हूं फिर भी आपकी मांग भूरी करूंगा किस्षाने कातान दूगा किस्षाने कातान दूगा मुनिराज मरते मरते मेरे आथ नाथ की ही अभीदान करते के किस्षाने कातान दूगा आप यहां पर तान दांग रहा हूं फिर भी मांग भी करूंगा दान दूगा महलों में तुम जो होते जो मांगते तो पाते महलों में तुम जो होते जो मांगते तो पाते मैं भी अपनी इच्छा से कुछ इच्छा दां चुकाए प्रवी में तान दूगा मुनिराज मरते मरते मेरे हाथ ना थकी है अभिदान करते करते अभी में जो होते हैं उसी समय एक पत्थर को उठाया है कौनी के बर चल करके छाती के बर घर्षिट के हुए रेंग के हुए करन ने एक पत्थर उठा लिया पत्थर को दात में मारा दात में सौने की की लगी होई थी कहा लीजिये मुलवर सौने का दान में करता हूँ उसी समय ब्रामन के बेज में भवान कर्ष्ण कहने रगे करन कहा करन में जूठा दान नहीं लेता हूँ इस दान को पवित करके दो क्या कहा पवित करके कहा मुनवर हमारा धनुजबार उठा करके हमें दे दो यह आपका दान में पवित करके दे दूगा उसी समय कहने लगे अगर तुम्हें दान देना है तो स्वेम दान दीजिए मैं आपकी कोई साहता नहीं कर सकता हूँ उसी समय छाती के बल गुटनों के बल कौनी के बल रेंगता हुआ गसीडता हुआ करड़ जहां पर दर्समार जैसे ही दनुसमार बोड़ थाया दारती में पाण मारा निकली है जल की धारा दारती में पाण मारा निकली है जल की धारा मुन बत्रे दन तुमारा मैंने पवित रहे कल कारा मुन बत्रे दन तुमारा मैंने पवित रहे कल कारा मुन अपे जल कारा निकली है सौट मी मुन बत्रे दिन प्हें लुए्षाव जल के रहे कल कारा